नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का online Adda for study YouTube channel पर। इस वीडियो में हम बात करेंगे उत्तर प्रदेश के अंदर कई बड़ी भर्तियों के लेटेस्ट अपडेट के बारे में, जो कि संबंधित है उत्तर प्रदेश के अंदर आने वाली नई लेखपाल भर्ती को लेकर। जैसा कि दोस्तों आप जानते हैं कि उत्तर प्रदेश एक ऐसा राज्य है जहां पर पुरानी भर्तियों को लेकर मामले ख़त्म नहीं होते हैं, उससे पहले नई भर्तियों को लेकर जानकारी सामने निकल कर आ जाती है। उसी की कड़ी में आप सभी को जानकारी देखने के लिए मिलती है लेखपाल भर्ती के बारे में कि लगभग 4000 पदों पर नई भर्ती का जो विज्ञापन है वो जारी होगा। इसी के बारे में इसके अलावा नई प्राथमिक शिक्षक भर्ती, टीजीटी, पीजीटी और भी लेटेस्ट अपडेट। वीडियो को लाइक कर दें, साथ ही शेयर कर दें और चैनल को सब्सक्राइब कर लें, जिससे कि आप सभी को online data first channel के माध्यम से दी जाने वाली तमाम उन सटीक जानकारी को नोटिफिकेशन सबसे पहले मिलते रहे। तो दोस्तों आज के कई समाचार पत्रों में आपको ऐसी जानकारियां देखने के लिए मिलेंगी, जैसा कि आप सभी अपनी इमेजेस के माध्यम से देख पाएँ। लेखपालों के लगभग 4000 पदों पर जल्द शुरू होंगी भर्तियां। जैसा कि नीचे आप सभी को देखने के लिए मिल जाएगा कि लेखपाल के लगभग 4000 और पदों पर जो भर्तियां हैं वो होंगी। आगे बढ़ने से पहले एक सवाल मेरा आप सभी से होगा कि आप क्या चाहेंगे, क्या पुरानी भर्ती के अंदर 4000 पदों को जोड़ा जाए या फिर नई भर्ती के अंदर हुआ, मतलब नई भर्ती के अंदर आपका विज्ञापन जारी हो। असल में मामला यह है कि लेखपाल के अंदर अगर पंद्रह गुना को बुलाया जाता है, जैसा कि कल मैंने बात की थी एक वीडियो के अंदर जहां पर आयोग के सदस्य के माध्यम से ऐसा बताया गया था, तो पंद्रह गुना के आधार पर यहाँ पर इस भर्ती के अंदर अगर चार हज़ार सीटें जोड़ दी जाती हैं तो अभ्यर्थियों की संख्या बढ़ जाएगी। लेकिन जब दोबारा से भर्ती आएगी तो वही अभ्यर्थी दोबारा से बैठेंगे जो पिछली बार बैठ चुके हैं, अगर पंद्रह गुना होता है तो। बाकी आप सभी कमेंट करके बताएं। यहाँ पे लिखा है कि राजस्व परिषद के लेखपालों के खाली पदों की भर्ती को लेकर प्रस्ताव मांगा है। मंडल युक्त अगर बात की जाए 2020 और 21 और 21 और 22 के अंदर रिक्ति से संबंधित जानकारी निर्धारित प्रारूप के अंदर 3 मई तक परिषद की मुख्यालय उपलब्ध कराए जाने को कहा गया है। करीब 4000 पद बताए जा रहे हैं, इनमें से लगभग 417 जो पद हैं वो आपको प्रयागराज के देखने के लिए मिलेंगे। राजस्व परिषद के आयुक्त के माध्यम से जानकारी देखने के लिए मिलती है। सचिव मनीषा तेगटिया ने बताया है कि 2017, 18, 19 और 20 तक रिक्त पदों की भर्ती के लिए प्रस्ताव उत्तर प्रदेश अधीनस्थ सेवा चयन आयोग को भेजा जा चुका है। उत्तर प्रदेश लोक सेवा आयोग की अगर बात की जाए, लेखपाल की सेवा नियमावली 2006 के मुताबिक यह पद मंडलीय संवर्ग माना गया है, इसलिए मंडल स्तर पर लेखपालों के रिक्त पदों का ब्यौरा तैयार किया जा रहा है। उत्तर प्रदेश सरकारी विभाग की अगर बात की जाए, खिलाड़ियों के समूह का के पदों की सीधी भर्ती नियमावली 2022 में आरक्षण संबंधी व्यवस्था दी गई है, इसलिए लेखपाल के पद की कुल खाली पदों के आधार पर आरक्षण की गणना करते हुए प्रस्ताव उपलब्ध कराया जाएगा। और उसके बाद में अगर बात की जाए राजस्व परिषद के टोटल लेखपालों के पदों के बारे में, तो वो लगभग आपको तीस हज़ार के समथिंग देखने के लिए मिलते हैं। मतलब कुल पद जो यहाँ पे होते हैं लेखपालों के वो लगभग तीस हज़ार आठ सौ के समथिंग है, जिसमें से आप जानते हैं कि उत्तर प्रदेश अधीनस्थ सेवा चयन आयोग को लगभग आठ हज़ार पदों का अधियाचन पहले भेजा जा चुका है।
जो कि 2019 और 20 का है। लेकिन अब 21 और 22 के अंदर जो पद खाली हुए हैं उनके बारे में सूचना मांगी गई है। सूत्रों के मुताबिक अखबारों में जानकारी दी गई है कि इन पदों की संख्या लगभग 4000 के समथिंग है। अगर इन 4000 पदों को पुरानी भर्ती में जोड़ दिया जाए तो लगभग 12,000 पद हो जाएंगे और अगर इसके 15 गुना या 20 गुना अभ्यर्थियों को बुलाया जाता है तो लगभग 2.5 लाख से ज़्यादा अभ्यर्थी इसके अंदर बैठ सकते हैं। लेकिन अगर नई भर्ती का विज्ञापन जारी होगा तो जो पुरानी भर्ती के अंदर अभ्यर्थी बैठेंगे उनमें से भी आधे अभ्यर्थियों को दोबारा इसी भर्ती में बैठने का मौका मिलेगा। पंद्रह गुना को बुलाया जाता है तो, क्योंकि आयोग का ऐसा मानना था कि वो पंद्रह गुना को बुलाएंगे, अगर बार बार पंद्रह गुना को बुलाएंगे तो यहाँ से कहीं ना कहीं जो दूसरे अभ्यर्थी होंगे उनके लिए बड़ा नुकसान देखने के लिए मिलेगा। बाकी अब क्या होगा, नई भर्ती के बारे में बताया तो जा रहा है कि जल्दी जो भर्ती है वो शुरू होगी लगभग चार हज़ार पदों पर, क्योंकि राजस्व परिषद के माध्यम से जैसे ही रिक्त पदों के अधियाचन मिलते हैं फिर उत्तर प्रदेश लोक सेवा आयोग को भेज दिए जाएंगे। अगर उत्तर प्रदेश लोक सेवा आयोग के पास पहुंचते हैं, माफ़ कीजिए उत्तर प्रदेश अधीनस्थ सेवा चयन आयोग के पास पहुंचते हैं, उनके माध्यम से फिर इसका जो भर्ती का नोटिफिकेशन है वो जारी किया जाएगा। हो सकता है कि पीईटी के बाद एक नई भर्ती आपको फिर से देखने के लिए मिल जाए। इसी बीच अगर बात की जाए अपनी अगली अपडेट के बारे में जो कि संबंधित है उत्तर प्रदेश में नई टीजीटी पीजीटी शिक्षक भर्ती को लेकर। जैसा कि दोस्तों आप सभी को देखने के लिए मिलेगा, इसी के साथ एक छोटी सी जानकारी आप सभी के लिए और भी है जिसको आप सभी यहाँ से देख सकते हैं। नेशनल टेस्टिंग एजेंसी के माध्यम से 30 अप्रैल 2022 को नोटिफिकेशन जारी करते हुए जानकारी दी जाती है कि UGC NET को लेकर आपके जो आवेदन है वो शुरू कर दिए गए हैं। अगर आप आवेदन करना चाहते हैं तो नीचे आप सभी दिए गए इन तारीखों के अनुसार आवेदन कर सकते हैं। जानकारी के लिए आप सभी के सामने वेबसाइट भी देखने के लिए मिल जाती है। और फीस की अगर बात की जाए तो लगभग आपके सामने ग्यारह सौ रुपये। इसके अलावा अगर बात की general E W S O B C वाले छात्रों के लिए साढ़े पाँच सौ रुपये, साथ ही S C S T P W या फिर थर्ड जेंडर की बात की जाती है तो दो सौ पचहत्तर रुपये आप सभी को देने होंगे। ये बात हो जाती है UGC NET को लेकर। लेकिन हम यहाँ पे बात कर रहे थे नई टीजीटी पीजीटी शिक्षक भर्ती के बारे में। यहाँ पे आपको देखने के लिए मिलेगा दो हज़ार उन्नीस, दो सौ उन्नीस चयनित छात्रों का जो समायोजन है वो हो चुका है। चयन बोर्ड ने जारी किया शासकीय विद्यालय में समायोजन की सूची नहीं सूची लिखा है, गलत लिखा हुआ है। तो मैं आप सभी को बता दूं, उत्तर प्रदेश माध्यमिक शिक्षा सेवा चयन बोर्ड के विज्ञापन वर्ष की अगर बात की जाए 2016 और 2021 के तहत टीजीटी पीजीटी के पदों के लिए चयनित अभ्यर्थियों के समायोजन का जो आदेश है वो जारी कर दिया गया है। वेबसाइट पर अगर बात की जाती है अभ्यर्थियों की लिस्ट को लेकर तो यहाँ पे आप सभी वेबसाइट पर जाकर चेक कर सकते हैं। इन सभी को जो विद्यालय आवंटन है वो कर दिया गया है। अशासकीय सहायता प्राप्त माध्यमिक विद्यालयों के कारण अगर बात की नियुक्ति नहीं मिल सकी थी। 2019 की अगर बात की जाए 160 अभ्यर्थी थे और अगर बात की जाए पीजीटी के लगभग 42 अभ्यर्थी थे। 2016 के विज्ञापन में 15 टीजीटी के और 2 पीजीटी संवर्ग के जो अभ्यर्थी वो देखने के लिए मिले थे। इन सभी छात्रों को लेकर यहाँ से कहीं ना कहीं जो प्रयास किए जा रहे थे कि समायोजन कर दिया जाए, फिलहाल इन सभी का समायोजन कर दिया गया है। लेकिन अभी भी 10 ऐसे अभ्यर्थी हैं जिनका समायोजन नहीं हो सका है।
इनका भी जल्द समायोजन होगा। लेकिन हम बात करें नई टीजीटी पीजीटी शिक्षक भर्ती के बारे में, क्योंकि चयन बोर्ड के पास में दो सबसे बड़े मामले हैं। पहला, पुरानी भर्तियों को कंप्लीट करना, फिर उसके बाद में नई शिक्षक भर्ती का विज्ञापन जारी करना। प्रतियोगी छात्रों के माध्यम से शीघ्र ही नई भर्ती को लेकर विज्ञापन जारी करने की मांग की है। टीजीटी पीजीटी के चयनित अभ्यर्थियों की अगर बात की जाए समायोजित किए जाने के बाद प्रतियोगी छात्रों ने मांग की है कि टीजीटी पीजीटी के 5000 से अधिक पदों पर नई भर्ती का विज्ञापन जल्द जारी किया जाए। प्रतियोगी छात्रों की मोर्चा की अगर बात की, उनके माध्यम से कहना है कि चयन बोर्ड ने काफ़ी पहले 5000 के रिक्त पदों का अधियाचन मिल चुका है। चयन बोर्ड अगला अपना पोर्टल खोलकर 10 से 15 दिनों के लिए खोल देता है और रिक्त पदों की संख्या बढ़ जाती है। तो ऐसे में अभ्यर्थियों के लिए जो अवसर बढ़ेंगे, नई भर्ती पर वार्ता के लिए चयन बोर्ड के चेयरमैन से मिलने के लिए समय मांगा गया है। मई के तीसरे सप्ताह के अंदर उन्होंने समय दिया है मुलाकात करने के लिए, मतलब तीसरा सप्ताह पंद्रह तारीख के बाद में चेयरमैन के साथ में मुलाकात करेंगे अभ्यर्थी और नई टीजीटी पीजीटी शिक्षक भर्ती को लेकर जो प्रयास है अब यहाँ से बढ़ाने का प्रयास कर दिया गया है। आप जानते हैं कि एडेड विद्यालयों के अंदर सात हज़ार दो सौ अड़सठ पदों का जो अधियाचन पहले से मिल चुका है, जिसमें से टीजीटी के लगभग 4200 पद हैं। इसके अलावा पीजीटी के लगभग आठ सौ तिरपन पद हैं। प्रधानाचार्य की बात की जाए तो वो आपको 2000 के समथिंग जो पद हैं वो देखने के लिए मिलते हैं। इन्हीं सबको मिलाकर लगभग 7,200 पदों पर एडेड विद्यालयों के अंदर नई शिक्षक भर्ती का विज्ञापन जारी होगा, जिसको लेकर जल्द आगे की कार्रवाई शुरू हो सकती है। लेकिन इसी बीच अगर बात की जाए नई प्राथमिक शिक्षक भर्ती को लेकर, क्योंकि उत्तर प्रदेश के अंदर हर भर्ती के बारे में जानकारी निकल कर आ रही है, बजाय उत्तर प्रदेश की नई प्राथमिक शिक्षक भर्ती के बारे में। अगर बेसिक शिक्षा मंत्री जी से मुलाकात की जाए तो उनका कहना है कि हमारे पास कोई प्रपोजल नहीं है। इसके अलावा मुख्यमंत्री जी समाचार पत्रों में तो कह देते हैं कि रिक्त पदों को भरेंगे, लेकिन कोई भी आधिकारिक तौर पर शिक्षक भर्ती कब आएगी इसके बारे में बोलने के लिए तैयार नहीं है। हाल ही में बेसिक शिक्षा विभाग के अंदर जब प्रेजेंटेशन देखने के लिए मिली तो अधिकारियों के माध्यम से दिखाया गया कि उनके पास पर्याप्त संख्या में शिक्षक हैं छात्रों की संख्या के अनुसार। लेकिन इसी बीच एक खुशखबरी देखने के लिए मिल रही है और वो है कि छात्रों का नामांकन, क्योंकि आप जानते हैं कि अगर आप नई शिक्षक भर्ती का इंतजार कर रहे हैं तो नई शिक्षक भर्ती के लिए सबसे अच्छी खबर जो है वो यही है कि यहाँ पे छात्रों का नामांकन बढ़ता हुआ दिखाई दे रहा है और जितना नामांकन छात्रों का बढ़ेगा उतनी जल्दी नई प्राथमिक शिक्षक भर्ती का रास्ता भी खुलेगा। आप सभी यहाँ पे देख सकते हैं, अगर बात की जाए यहाँ पे आपको देखने के लिए मिलेगा कि तिरानवे हज़ार पैंसठ बच्चों का नामांकन के साथ में टॉप टेन में देखने के लिए मिला है प्रयागराज। स्कूल चलो अभियान के तहत अगर बात की जाए शीर्ष दस की सूची में शामिल हो गया है। हालाँकि नए नामांकन का जो लक्ष्य रखा गया वो लगभग एक लाख के समथिंग है। तो सरकार के माध्यम से जो लक्ष्य रखे गए हैं वो एक लाख या फिर इससे ज़्यादा की संख्या में अलग-अलग जो आपके कह सकते हैं जनपद या फिर ज़िले उनके अंदर देखने के लिए मिला है। उसी क्रम में प्रयागराज की जब बात आती है तो यहाँ पर सरकार का जो लक्ष्य था वो लगभग एक लाख के समथिंग का था, जिसमें एक बड़ी सफलता देखने के लिए मिली है कि तिरानवे हज़ार तक जो नामांकन है वो किए जा चुके हैं। इस सूची में पहले स्थान पर वाराणसी देखने के लिए मिलता है और जौनपुर देखने के लिए मिलता है। तीसरे की अगर बात की जाए तो यहाँ पे आपको भदोही देखने के लिए मिलता है। ये तीनों जिले निर्धारित लक्ष्य को पार कर चुके हैं, क्योंकि सरकार के माध्यम से जो भी लक्ष्य रखे जाते हैं, अगर उससे बड़ी संख्या में छात्रों के यहाँ से दाखिले होंगे तो नई प्राथमिक शिक्षक भर्ती को लेकर जो रास्ते हैं वो अपने आप खुल जाएंगे। उसी के क्रम में नीचे लिखा है कि बीएसए प्रवीण कुमार तिवारी के माध्यम से बताया गया कि शासन स्तर पर स्कूल चलो अभियान की समय सीमा समाप्त हो चुकी है, लेकिन यह अभियान पाँच मई तक रहेगा। नवीन नामांकन की अगर बात की जाए तो तिरानवे परसेंट देखने के लिए मिला है। पाँच मई तक अगर बात की जाए जो लक्ष्य है उसको पूरा कर लिया जाएगा। बिना मान्यता के चले स्कूलों के खिलाफ कार्रवाई देखने के लिए मिलेगी और यहाँ पे जो रजिस्ट्रेशन है बढ़ाई जाएंगी। ये अच्छी खबर है आगामी नई प्राथमिक शिक्षक भर्ती को लेकर। लेकिन इसी के साथ एक आदेश देखने के लिए मिलता है जो कि नई प्राथमिक शिक्षक भर्ती के साथ साथ पुराने शिक्षकों के लिए भी आवश्यक है। यहाँ पे कुछ आदेश लगातार जारी किए जाएं, सोशल मीडिया पे आपको देखने के लिए मिल रहा होगा। यहाँ पे अगर बात की जाए आप सभी के सामने तो जो विद्यालय या फिर अगर बात की जिस जनपद के अंदर शिक्षा मित्र या फिर अनुदेशक या फिर शिक्षक तैनात हैं और उनके माध्यम से जो भी सरकार के माध्यम से लक्ष्य दिए गए कि इतने नामांकन आप सभी को करने हैं और अगर वो इतने नामांकन नहीं कर पाते हैं तो उन सभी का जो वेतन है वो रोक दिया जाएगा। नीचे आप सभी के सामने लिखा हुआ है कि समस्त खंड शिक्षा अधिकारियों की अगर बात की जाए, यहाँ पे आप सभी को देखने के लिए मिलेगा कि परिषदीय विद्यालय में कार्य करने वाले प्रधानाध्यापक, सहायक अध्यापक, शिक्षा मित्र, अनुदेशक सभी का जो वेतन है वो अवरुद्ध किया जाता है। रीज़न मैं आप सभी को बता दूं, रीज़न ये है कि प्राथमिक विद्यालयों के अंदर एक बड़ी संख्या में दाखिले का जो लक्ष्य सरकार के माध्यम से रखा गया है, अगर वो इसको पूरा नहीं करते हैं, तय समय के अंदर सरकार के पास रिपोर्ट नहीं पहुंचती है, तो इन सभी को जो वेतन है वो नहीं दिया जाएगा। नीचे आप सभी के सामने देखने के लिए मिल जाता है कि नामांकन लगभग सैंतीस हज़ार पाँच सौ तिरसठ से अधिक है। खेद विषय यह है कि विभागीय समीक्षा के बाद अगर बात की जाए, आवंटित नामांकन की जो वृद्धि के सापेक्ष मात्र बारह हज़ार आठ सौ पाँच प्राप्त देखने के लिए मिला है। अगर किसी भी जनपद के अंदर इस प्रकार के मामले देखे जाते हैं तो वहाँ के जो भी शिक्षा मित्र, सहायक अध्यापक, प्रधानाध्यापक हैं, उनको वेतन नहीं दिया जाएगा। अब देखना होगा कि टोटल प्रदेश के अंदर कितनी बड़ी संख्या के अंदर दाखिल होते हैं। अगर आप सभी एक दाखिला करवाते हैं तो हंड्रेड परसेंट आप सभी अपने लिए एक सीट बढ़ाते हैं। वीडियो को लाइक कर दें, साथ ही शेयर कर दें और चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल ना भूलें।